नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार पुनः Mungerilal GS के प्लेटफॉर्म पर। क्योंकि ये प्लेटफॉर्म नया है और आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण श्रृंखला फिर से लेकर उपस्थित हुआ है। आगामी बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए माध्यमिक और उच्च माध्यमिक जो हमारे हिंदी के स्टेट क्वालिफाइड टीचर्स हैं उनके लिए श्रृंखला चलाई जा रही है। उनके संपूर्ण पाठ्यक्रम को मॉक टेस्ट के द्वारा रिवीजन हेतु समेटने का पूरा प्रयास किया जा रहा है। यहाँ पर क्योंकि ये पहली श्रृंखला है इसलिए मैंने 20 प्रश्नों का संग्रह किया है, लेकिन आप देखेंगे कि 20 प्रश्नों के संग्रह के साथ साथ अंत में आप लगभग 100 प्रश्नों की व्याख्या यहाँ से प्राप्त करेंगे और आपका पूरे करिकुलम का रिवीजन अच्छे तरीके से होगा और आप खुद को जांच पाएंगे कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। क्योंकि बचे हुए बहुत कम दिन है हमारे पास, तो बिना समय गवाए शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। तो पहला प्रश्न है अपना कि इनमें से किसने अपने हिंदी साहित्य के इतिहास में आदिकाल को संधिकाल और चारणकाल नामक दो उपशीर्षकों में विभाजित किया है? पहला प्रश्न आपका है कि आदिकाल को संधिकाल और चारणकाल के नाम से किसने विभाजित किया है। विकल्प दिए गए हैं सुमन राजे, राहुल सांकृत्यायन, राम कुमार वर्मा और जॉर्ज ग्रियर्सन। तो हिंदी साहित्य के आदिकाल का नामकरण से यह प्रश्न है और हिंदी साहित्य के आदिकाल को संधिकाल और चारणकाल में राम कुमार वर्मा ने नामकरण किया है। आप विकल्प में देख पा रहे होंगे सुमन राजे। सुमन राजे ने हिंदी साहित्य के आदिकाल को आधार काल माना है। यहाँ सुमन राजे ने हिंदी साहित्य के आदिकाल को आधार काल माना है। राहुल सांकृत्यायन ने हिंदी साहित्य के आदिकाल का नामकरण सिद्ध सामंत काल, सिद्ध सामंत काल कहा है इन्होंने। और जॉर्ज ग्रियर्सन, इनकी पुस्तक से आप सभी परिचित होंगे, the modern vernacular literature of Hindustan, ठीक है। और जॉर्ज ग्रियर्सन ने आदिकाल का नामकरण किया है चारण काल के रूप में। आप देख पा रहे होंगे एक प्रश्न से हमने आदिकाल के नामकरण के प्रश्नों की भी एक बार पुनरावृत्ति कर ली। तो बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न है हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास। हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास के लेखक हैं, विकल्प दिए गए हैं रामस्वरूप चतुर्वेदी, गणपति चंद्रगुप्त, डॉक्टर राम कुमार वर्मा और जॉर्ज ग्रियर्सन। तो हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास के लेखक हैं गणपति चंद्र गुप्त, ठीक है। रामस्वरूप चतुर्वेदी के साहित्य इतिहास ग्रंथ का नाम क्या है? हिंदी साहित्य, हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास। जी हाँ, हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास, हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास। अगला विकल्प है हमारा डॉक्टर राम कुमार वर्मा। डॉक्टर राम कुमार वर्मा, हम पहले इससे पहले प्रश्न में चर्चा कर चुके हैं, उन्होंने आदिकाल को चारण काल और संधिकाल के नाम से व्याख्यायित किया है और इनकी जो इतिहास ग्रंथ है उसका नाम क्या है? डॉक्टर राम कुमार वर्मा का इतिहास ग्रंथ है हिंदी साहित्य का, हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास, हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास। और अंतिम जो है हमारे ग्रियर्सन साहब, इनकी कृति है modern modern vernacular literature of Hindustan. तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो गया गणपति चंद्र गुप्त। तीसरे प्रश्न पर चलते हैं हम। तीसरा प्रश्न है कि मिश्र बंधु ने रीतिकाल को क्या नाम दिया है? मिश्र बंधु ने रीतिकाल का नामकरण क्या किया है? विकल्प दिए गए हैं श्रृंगार काल, अलंकृत काल, कलाकाल और इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर होगा मिश्र बंधु ने रीतिकाल को कहा है अलंकृत काल। ठीक है, रीतिकाल का नामकरण किया है श्रृंगार काल के रूप में विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने। जी हाँ, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने रीतिकाल को क्या कहा? श्रृंगार काल। और कलाकाल के रूप में रीतिकाल का नामकरण किया है रमाशंकर शुक्ल रसाल। रमाशंकर शुक्ल रसाल, रमाशंकर शुक्ल रसाल ने रीतिकाल का नामकरण किया है किस रूप में? कलाकाल के रूप में। चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास। हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास किस किसकी रचना है? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? राम स्वरूप चतुर्वेदी। जी हाँ, हिंदी साहित्य और संवेदना का इतिहास, साहित्य इतिहास ग्रंथ जो है वह राम स्वरूप चतुर्वेदी द्वारा रचित है। अगर आप सुमन राजे की बात करें तो सुमन राजे की इतिहास ग्रंथ का नाम है हिंदी साहित्य का आधा इतिहास। हिंदी साहित्य का आधा इतिहास, ये सुमन राजे की साहित्य इतिहास कृति है। अगला प्रश्न आप देख रहे होंगे बच्चन सिंह, और बहुत ही फेमस साहित्यिक ग्रंथ है इनका, क्या है? हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास। बच्चन सिंह की कृति है, देखिए दूसरा इतिहास, हिंदी साहित्य का हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास, हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास। और अगले विकल्प पर आप देख रहे होंगे नलिन विलोचन शर्मा, ठीक है। तो इनके इतिहास ग्रंथ का नाम है, नलिन विलोचन शर्मा के इतिहास ग्रंथ का नाम है साहित्य का इतिहास दर्शन, या साहित्य का इतिहास दर्शन। तो ये सारे साहित्य इतिहास ग्रंथ हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं। तो हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। पांचवा प्रश्न आप देख पा रहे होंगे, a dictionary of English and Hindustani, a dictionary of English and Hindustani के लेखक कौन है? और विकल्प में है ग्रियर्सन, तासी, गिलक्राइस्ट और इनमें से कोई नहीं। तो a dictionary of English and Hindustani के लेखक हैं जॉन गिलक्राइस्ट। जी हाँ, जॉन गिलक्राइस्ट साहब ने, और इनकी एक और बहुत प्रसिद्ध कृति है हिंदुस्तानी ग्रामर, इसका भी हम ध्यान रखेंगे, हिंदुस्तानी ग्रामर। इन 20 प्रश्नों के माध्यम से आप अपनी तैयारी को धार दे पाएंगे और आप जांच पाएंगे कि कितनी तथ्य, तथ्य और कितने कंसेप्ट्स आपको अभी और याद करने हैं और किस बिंदु पर आपको अधिक काम करना है। तो a dictionary of English and Hindustani के लेखक कौन हो गए? जॉन गिलक्राइस्ट साहब। ग्रियर्सन की रचना का आप नाम जानते हैं, जॉर्ज ग्रियर्सन की रचना का नाम मैं अभी आपसे पहले बता चुका हूं, modern vernacular of literature of Hindustan, modern vernacular literature of Hindustan. और गार्सा तासी की कृति है इस्तवार the law literature इंदोई हिंदुस्तानी, ये हिंदी साहित्य इतिहास का पहला ग्रंथ है, इस्तवार the law, इस्तवार the law literature इंदोई हिंदुस्तानी, इस्तवार the law literature एंदोई ए हिंदुस्तानी, एंदोई ए हिंदुस्तानी। चलिए हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न देखिए, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है अगला प्रश्न कि अमीर खुसरो हिंदी साहित्य के किस काल से संबंधित हैं? और बहुत आसान सा प्रश्न, आप बच्चों को पढ़ाते भी होंगे अमीर खुसरो के बारे में, क्योंकि बहुत ही प्रसिद्ध व्यक्ति हैं ये हिंदी साहित्य में, बड़ा जाना पहचाना नाम है अमीर खुसरो। तो इसका जी हाँ उत्तर होगा, सर्वविदित है कि ये आदिकाल के प्रमुख कवि में एक माने जाते हैं अमीर खुसरो। अमीर खुसरो के बारे में मैं आपको महत्वपूर्ण बातें बता दूं कि इनका असली नाम जो है अमीर खुसरो का वो था अबुल हसन। अमीर खुसरो का जो असली नाम था वो था अबुल हसन। इनके गुरु का नाम था निजामुद्दीन औलिया। जी हाँ, इनके गुरु का क्या नाम था? निजामुद्दीन औलिया। निजामुद्दीन औलिया इनके गुरु का नाम था। और इनके प्रमुख रचनाओं के बारे में भी आप याद रखें। इनकी प्रमुख रचनाओं में क्या है? खालिक बारी, खालिक बारी, दो सखुने, दो सखुने, पहेलियां, पहेलियां, मुकरियां, ये सब इनके सुप्रसिद्ध रचनाएं हैं और इन सभी बिंदुओं से परीक्षाओं में बार-बार प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, अमीर खुसरो के बारे में, विषय में। और एक बहुत महत्वपूर्ण पंक्ति भी आपको याद ही होगा, गोरी सोबा सेज पर मुख पर डारे केस। तो इनसे संबंधित काव्य पंक्तियों से भी प्रश्न पूछा जाता है। तो अगर ऐसे प्रश्न आगे आएंगे तो उस पर हम विस्तार से इसकी चर्चा करेंगे। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो गया? अमीर खुसरो आदिकाल से संबंधित हैं। देखिए अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है दान वाक्यावली। जी हाँ, दान वाक्यावली के रचनाकार कौन है? तो दान वाक्यावली के रचनाकार हैं कौन है? विकल्प दिए गए हैं विद्यापति, भूषण, पद्माकर और जयदेव। ठीक है, तो दान वाक्यावली के जो रचनाकार हैं वो कौन है? विद्यापति। विद्यापति का नाम से हम सभी परिचित हैं। बिहार के दरभंगा जिले के विपसी नामक गांव से इनका संबंध है और इनकी कृतियों के बारे में बार बार सवाल पूछा जाता है। और मैं आपको बताऊं जी, ये, ये जो कृति है दान वाक्यावली, ये संस्कृत में लिखा गया है। एक और इनका संस्कृत में ग्रंथ जो बहुत प्रसिद्ध है वो है गंगा वाक्यावली। गंगा वाक्यावली, ठीक है, गंगा वाक्यावली। तो देखिए विद्यापति, मैं यहाँ लिख देता हूँ विद्यापति के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी जो हमें याद रखनी चाहिए। सबसे पहले मैंने आपको बताया कि इनका संबंध कहाँ है, बिहार के दरभंगा जिले के विपसी नामक गांव से। बिहार के दरभंगा जिले के विपसी नामक गांव से इनका संबंध है। ठीक है, इनकी कृतियों में शुमार है। संस्कृत में आपने दो कृति यहाँ पर देखा, दान वाक्यावली, दान वाक्यावली और गंगा वाक्यावली। गंगा वाक्यावली इनके, इनकी एक सब, सबसे सुप्रसिद्ध रचना जो है वो है पदावली। और पदावली की भाषा क्या है? मैथिली भाषा में लिखी गई है। तो देखिए मैथिल भाषा में लिखी गई है वो है पदावली। और दो और महत्वपूर्ण ग्रंथ जो अवहट्ट में लिखी गई है वो है कीर्तिलता और कीर्ति पताका। इसका भी स्मरण हम लोग रखेंगे, जो अवहट्ट में लिखी गई है। अवहट्ट में जो लिखी गई है वो ग्रंथ क्या है? कीर्तिलता और कीर्ति पताका, ठीक है, विद्यापति। और विद्यापति की एक बार और महत्वपूर्ण बात जान लें कि इनको बहुत सारी उपाधियों से जाना जाता है, अन्य नामों से जाना जाता है। जैसे इनको क्या कहा जाता है? इनको कहा जाता है मैथिल कोकिल, मैथिल कोकिल, इनको मैथिल कोकिल के नाम से जाना जाता है, इनको अभिनव जयदेव के नाम से जाना जाता है, ठीक है, मैथिल कोकिल, अभिनव जयदेव, ठीक है। कवि शेखर की उपाधि इनको दी गई है। तो ऐसे अन्य नामों से जो परीक्षा में पूछे जाते हैं विद्यापति के बारे में, ये मैंने महत्वपूर्ण बातें आपको बताई। हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर। आप जरूर चेक करिए कि आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं, क्योंकि देखिए तैयारी को जांचना पड़ेगा, क्योंकि समय कम है आपके पास। आप जितने अधिक से अधिक एमसीक्यू सॉल्व करेंगे उतनी आपकी तैयारी धारदार होगी, क्योंकि अभी ये प्रश्न जो है ये एमसीक्यू पर आधारित है, तो आप फैक्ट्स पढ़ेंगे और भूल जाएंगे, लेकिन जब आप एमसीक्यू के माध्यम से फैक्ट्स पढ़ेंगे तो आपको याद रहेगा और माइंड में अधिक देर तक वो रिटेन करता है, ठीक है, रिटेंशन कैपेसिटी बढ़ती है। तो ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट लगाएं, अच्छे सोर्सेस को फॉलो फॉलो करें, मानक पुस्तकों को पढ़ें और अधिक से अधिक टेस्ट लगाएं। एनसीईआरटी, एससीईआरटी की पुस्तकों का जो जिस्ट होता है, सारांश होता है, वो पढ़ें। पूरा का पूरा पुस्तक पढ़ने का भी समय आपको नहीं है, और अगर आप अभी पढ़ा रहे होंगे या आप पढ़ा चुके होंगे हिंदी तो फिर आपके लिए आसान है, लेकिन अभी महत्वपूर्ण समय क्या है कि आप अधिक से अधिक एमसीक्यू सॉल्व करें। व्याकरण के, साहित्य के, गद्य के, पद्य के, काव्य शास्त्र के सभी खंडों पर आपकी पकड़ मजबूत होनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि समय बहुत कम है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न क्या है कि तुलसी के वचनों के समान ही, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, तुलसी के वचनों के समान ही रहीम के वचन भी हिंदी भाषी भूभाग में सर्वसाधारण के मुंह पर रहते हैं। जैसे तुलसी के वचन सर्वसाधारण के मुंह पर रहते हैं कि राम ही केवल प्रेम प्यारा, जान ले जो जान निहारा। जी हाँ, तो तुलसी के वचन जैसे हम सभी रामचरितमानस का घर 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 में रामचरितमानस का पाठ होता है, उस तरह कर रहे हैं जैसे तुलसी के वचन समान ही रहीम के वचन भी हिंदी भाषी भूभाग के सर्वसाधारण के मुंह पर रहते हैं, ठीक है। और ये कथन किसका है पूछा गया है, विकल्प दिए हैं डॉक्टर नगेंद्र, ये सभी हिंदी साहित्य के बहुत बड़े रचनाकार, बहुत बड़े आलोचकों में से एक हैं। डॉक्टर नगेंद्र, नंद दुलारे वाजपेयी, आचार्य शुक्ल और बच्चन सिंह। तो ये जो कथन है यह आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि आलवार वैष्णवों की संख्या क्या है? अलवार वैष्णवों की संख्या आप जानते हैं, ये तमिल संत हैं। अलवार जो संत हैं ये क्या हैं? ये तमिल वैष्णव संत हैं। ये ध्यान देने की बात है, तमिल वैष्णव संत हैं ये आलवार, ठीक है। और इनकी सबसे सुप्रसिद्ध कृति जो है आलवारों की वो है दिव्य प्रबंधनम, बहुत ही महत्वपूर्ण कृति, आप याद रखेंगे, दिव्य प्रबंधनम, ठीक है। तो प्रश्न है कि अलवारों की संख्या क्या है? तो अलवारों की संख्या है बारह, ठीक है। अलवारों की संख्या कितनी है? बारह। चौरासी आप जानते हैं किसकी संख्या है? चौरासी। सिद्धों की संख्या किसकी है? कितनी है? चौरासी। नाथों की संख्या कितनी है?
नौ। और वेदों की संख्या कितनी है? चार। ठीक है, तो इस तरीके से भी आप रिवीजन कर सकते हैं। हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि अद्वैतवाद के प्रवर्तक आचार्य कौन है? अद्वैतवाद, ठीक है, तो अद्वैतवाद के प्रवर्तक आचार्य कौन है? विकल्प दिए गए हैं वल्लभ, रामानुज, शंकराचार्य और मध्वाचार्य। तो अद्वैतवाद के प्रवर्तक आचार्य हैं शंकराचार्य। वल्लभाचार्य जो है ये विशिष्ट द्वैतवाद के प्रवर्तक हैं। द्वैतवाद के प्रवर्तक हैं कौन? रामानुजाचार्य। जी हाँ, ध्यान दीजिएगा, वल्लभाचार्य हैं शुद्धाद्वैतवाद के प्रवर्तक। शुद्धाद्वैतवाद, वल्लभाचार्य हैं शुद्धाद्वैतवाद के प्रवर्तक, रामानुजाचार्य हैं विशिष्टाद्वैतवाद के प्रवर्तक और मध्वाचार्य हैं द्वैतवाद के प्रवर्तक आचार्य। ठीक है, इसका आप याद रखेंगे, बार बार परीक्षाओं में ये प्रवर्तक आचार्य से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है और काव्य पंक्ति पूछी गई है। अक्सर परीक्षाओं में काव्य पंक्ति पूछी जाती है जो अत्यंत कठिन होती है। अगर आपने नहीं पढ़ा है रचनाओं को और या आपने तथ्यों की जानकारी अच्छे से अर्जित नहीं की है और आपका अभ्यास कम है तो आप इन प्रश्नों में चूक जाते हैं। ठीक है, तो प्रश्न देखिए क्या है। ज्यों तिरिया पीहर बसे सूरत रहे पियो माही, ऐसे जन जग में रहें गुरु को भूले नहीं। यहाँ गुरु को भूले नहीं, आप सभी गुरुजी बनने जा रहे हैं। तो देखिए पंक्ति है और यह पंक्ति किसकी है? विकल्प दिए गए हैं रैदास, कबीर, सहजोबाई और कुंभन दास। तो इसका सही उत्तर होगा जी हाँ सहजोबाई। निर्गुण काव्यधारा की ये संत कवयित्री हैं सहजोबाई और इनकी सबसे प्रसिद्ध एक रचना जो है उसका नाम आप याद रखेंगे सहज प्रकाश। जी हाँ, सहज प्रकाश। इनके गुरु का नाम था चारणदास। चारण दास की शिष्या थी ये। ठीक है, तो बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है the Nirgun school of Hindi poetry, the Nirgun school of Hindi poetry किसका शोध ग्रंथ है? और विकल्प दिए गए हैं बाबू श्याम सुंदर दास, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, पीताम्बर दत्त बड़थवाल और लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय। तो ये जो the Nirgun school of poetry है इसके शोध शोधकर्ता हैं कौन है? पीताम्बर दत्त बड़थवाल। स्वतंत्र भारत के पहले डिलीट की उपाधि इन्होंने ली थी पीताम्बर दत्त बड़थवाल ने। और गोरखनाथ की वाणियों का संपादन इन्होंने किया था, गोरखनाथ की वाणियों का संपादन किया था गोरख वाणी के नाम से। ठीक है, इसको आप लोग जरूर याद रखेंगे। यूं तो इन्होंने गोस्वामी तुलसीदास, गोस्वामी तुलसीदास, नामक ग्रंथ का भी संपादन किया था। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण क्या है, गोरखवाणी का संपादन किया था और स्वतंत्र भारत के पहले शोधार्थी थे जिन्होंने हिंदी में डिलीट की उपाधि धारण की थी। जी हाँ, डिलीट की उपाधि धारण की थी। ठीक है, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चौदहवें प्रश्न पर हम पहुंच चुके हैं और प्रश्न है कि निर्गुण काव्य धारा में उदासी संप्रदाय, निर्गुण काव्य धारा में उदासी संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य कौन है? और विकल्प आपको दिए गए हैं हित हरिवंश, चैतन्य महाप्रभु, श्रीचंद और जीवाराम। तो उदासी संप्रदाय के जो प्रवर्तक आचार्य हैं वह हैं श्रीचंद। जी हाँ, हित हरिवंश जो है राधा वल्लभ संप्रदाय, हित हरिवंश राधा वल्लभ संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य हैं हित हरिवंश। ठीक है, चैतन्य महाप्रभु ये गौड़ीय संप्रदाय के प्रवर्तक हैं, गौड़ीय संप्रदाय। और जीवाराम जो है ये तत्सुखी संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य हैं। आपको याद रखने की जरूरत है, किसी भी प्रवर्तक आचार्य या संप्रदाय से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं परीक्षा में। ठीक है, अगला प्रश्न आपके समक्ष उपस्थित है कि गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ? गुरु नानक आप जानते हैं सिख धर्म के पहले गुरु हैं, सिख धर्म के प्रवर्तक हैं गुरु नानक। और पूछा गया है कि इनका जन्म स्थान कहाँ है। विकल्प दिए गए मगहर, विपसी, तलवंडी और जायस। तो गुरु नानक का जन्म हुआ कहाँ? तलवंडी में। ठीक है, अन्य विकल्पों पर बात करें तो मगहर, मगहर ये संबंध जो है, इस स्थान का संबंध किससे है? मगहर आप अगर याद कर पा, पा रहे होंगे तो इस स्थान का संबंध किससे है? कबीर से है। ठीक है, अगला ये जो स्थान है विपसी, अभी मैंने आपको बताया था विद्यापति का जन्म स्थान है विपसी। ठीक है, और जायस ये जो स्थान है ये मलिक मोहम्मद जायसी से संबंधित स्थान है जायस। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, और अगला प्रश्न है कि कबीर के निर्गुण पंथ का आधार भारतीय वेदांत। अब देखिए कबीर निर्गुण पंथी थे, तो कबीर के निर्गुण पंथ का आधार क्या है? दो दो बातें, भारतीय वेदांत और सूफियों का प्रेम तत्व। ये कथन किसका है कि कबीर के जो निर्गुण पंथ का आधार है वो भारतीय वेदांत है और सूफियों का प्रेम तत्व है, ये कथन किसका है? और विकल्प दिए गए हैं आचार्य शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, राहुल सांकृत्यायन और डॉक्टर नगेंद्र। तो ये कथन जो है यह है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। आप जानते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल की साहित्य इतिहास ग्रंथ का क्या नाम है? हिंदी साहित्य का इतिहास, हिंदी साहित्य का इतिहास का प्रकाशन वर्ष भी आपको याद रखना होगा उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी। ठीक है, हिंदी साहित्य का इतिहास प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी। इनकी अन्य रचनाओं में चिंतामणि, ठीक है, रस मीमांसा, अन्य रचनाओं में इनकी ये सब रचनाएं प्रसिद्ध हैं। तो ये कथन जो है किसका है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। अगले प्रश्न में बढ़ते हैं कि पद्मावत किसकी रचना है? मलिक मोहम्मद जायसी की रचना है पद्मावत। और इसमें प्रश्न पूछा गया है कि पद्मावत में पद्मिनी किस चीज की प्रतीक है? ठीक है, पद्मावत में पद्मिनी प्रतीक है, विकल्प दिए गए हैं शैतान, शैतान, माया, परम सत्ता और गुरु। तो सही उत्तर होगा पद्मिनी जो है परम सत्ता की प्रतीक है। जी हाँ, पद्मिनी परम सत्ता के प्रतीक है। अच्छा, शैतान का प्रतीक कौन है? राघव। अगर आप अभी तो विस्तार से मैं नहीं बता पाऊंगा, टेस्ट चल रहा है, तो अगर आप पात्रों से परिचय परिचित हैं तो शैतान का प्रतीक कौन है? राघव। अलाउद्दीन जो है ये माया का प्रतीक है, अलाउद्दीन, ठीक है, ये माया का प्रतीक है। और गुरु जो है आप जानते हैं गुरु सुआ, सुग्गा जो है वो गुरु है। और पद्मावत के रचनाकार कौन है? मलिक मोहम्मद जायसी। और रचना इसकी कब हुई है पद्मावत की? 1540 ईस्वी में, ठीक है, इसका भी स्मरण रखेंगे। प्रकाशन वर्ष से संबंधित प्रश्न भी हमारे परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अठारहवां प्रश्न देखिए, अठारहवां प्रश्न है कि मानव प्रकृति का ज्ञान, मानव प्रकृति का ज्ञान तुलसी से अधिक उस युग में किसी को न था। मानव प्रकृति का ज्ञान तुलसी से अधिक उस युग में किसी को न था। और ये कथन किसका है? विकल्प दिए गए आचार्य शुक्ल, रामविलास शर्मा, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी और विश्वनाथ त्रिपाठी। तो ये कथन है जी हाँ आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के इतिहास ग्रंथ से आप सभी परिचित हैं। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के तीन महत्वपूर्ण इतिहास ग्रंथ हैं। पहला है हिंदी साहित्य का आदिकाल, हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का आदिकाल और हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास। जी हाँ, तो पहला इनका जो इतिहास ग्रंथ है हिंदी साहित्य की भूमिका, और प्रकाशन वर्ष अगर आप याद रखना चाहें इसका, इसका प्रकाशन वर्ष है 1940, ठीक है। और अन्य जो है हिंदी साहित्य का, हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का आदिकाल और एक और रचना है हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास। हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास, ठीक है। और इस, इसका प्रकाशन वर्ष क्या है? 1952। इसका भी स्मरण हम लोग रखेंगे। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। और 19वां प्रश्न आपके समक्ष सेकंड लास्ट क्वेश्चन है कि स्वांतः सुखाय, बहुत प्रसिद्ध प्रश्न है कि स्वांतः सुखाय कहकर किसने उसे काव्य का प्रयोजन माना? काव्य का प्रयोजन किसने माना कि यह स्वांतः सुखाय के लिए हम काव्य काव्य रचना कर रहे हैं, ठीक है। तो प्रश्न दिए गए हैं कौन? चंदवरदाई, कबीर, सूर और तुलसी, ठीक है। तो स्वांतः सुखाय कहकर काव्य प्रयोजन माना है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? जी हाँ, गोस्वामी तुलसीदास। इन्होंने क्या कहा कि हमारे काव्य प्रयोजन का ही उद्देश्य क्या है? हमारे काव्य प्रयोजन का उद्देश्य है स्वांतः सुखाय, ठीक है, लोक मंगल, लोक मंगल, लोकहित, लोक मंगल, लोकहित, इन सब प्रयोजन से तुलसी ने रचना किया है। और उनके सुप्रसिद्ध रचना जो है आप जानते हैं रामचरितमानस, है ना, रामचरितमानस। इनकी अन्य रचनाओं से आप परिचित होंगे, कवितावली, दोहावली, विनय पत्रिका, बरवे रामायण, ठीक है, तो इन सबसे आप परिचित होंगे। अभी हम रामचरितमानस के बारे में आप जानते हैं, इसमें सात कांड हैं कुल। कितने कांड हैं टोटल? सात कांड है, ये भी परीक्षाओं में बार बार पूछा जाता है, ठीक है। और पहला कांड कौन सा है? बाल कांड है, ठीक है। और अंतिम कांड कौन सा है? उत्तर कांड है, ठीक है, अंतिम उत्तर कांड है, ठीक है। हम बढ़ते हैं अपने उन्नीसवें प्रश्न पर। उन्नीसवां प्रश्न है कि अष्टछाप के कवि, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए अष्टछाप के कवियों से आप सभी परिचित होंगे कि चार वल्लभ के यानी वल्लभाचार्य के चार शिष्य थे और चार थे विट्ठलनाथ के शिष्य, ठीक है, विट्ठल के। तो चार वल्लभ के और चार विट्ठल के शिष्य मिलकर क्या बन गए? अष्टछाप के कवि, ठीक है। और अष्टछाप के कवियों में प्रथम कीर्तनकार किसको नियुक्त किया गया था? ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि प्रथम कीर्तनकार कौन थे, ठीक है। और विकल्प दिए गए हैं नंददास, कृष्णदास, सूरदास और कुंभनदास, ठीक है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसमें जो प्रथम कीर्तनकार थे वो कौन थे? यहाँ कुंभनदास जी इसके प्रथम कीर्तनकार थे। आपको कंफ्यूज नहीं होना है, सूरदास नहीं मारना है परीक्षा में टिक, ये जो इसका उत्तर होगा कुंभनदास। और अंतिम प्रश्न जो आपके लिए है, आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे और आपके कितने अंक आ रहे हैं और ये श्रृंखला आपके लिए लाभदायक होगी कि नहीं, इसके बारे में आप जानकारी देंगे ताकि हम भी आगे प्रयास कर सकें आपके लिए। और अंतिम प्रश्न है बिहारी के बारे में, आसान सा प्रश्न कि बिहारी को किस श्रेणी के रीति कवियों में माना जाता है? और विकल्प दिए गए हैं रीति शुद्ध, रीतिमुक्त, रीतिबद्ध और इनमें से कोई नहीं। तो बहुत आसान सा प्रश्न है ये, इसके प्रश्न का उत्तर और अपने अंक हमारे साथ जरूर साझा करिए, हमारे साथ जुड़े रहिए। आज के लिए इतना ही, फिर हम मिलेंगे अगले श्रृंखला में। धन्यवाद।